हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी की भर्ती के लिए एक से दो जुलाई को होने वाली स्क्रीनिंग टेस्ट को स्थगित कर दिया है। अब ये परीक्षाएँ 15 जुलाई के बाद होंगी। इसके लिए दोबारा से स्केड्यूल जारी किया जाएगा। इससे पहले आयोग ग्रुप सी की सीईटी का विस्तृत परिणाम जारी कर इसे सार्वजनिक करेगा। परिणाम आगामी एक से दो दिन में घोषित हो सकता है। इसमें आर्थिक सामाजिक आधार के अंकों को भी सार्वजनिक किया जाएगा ताकि कोई गलत तरीके से अंक हासिल ना कर सके। आयोग ने तेरह श्रेणियों में करीब बारह हजार से अधिक पदों के लिए 24 और 25 जून को परीक्षा तय की थी, लेकिन बाद में इसे एक और दो जुलाई कर दी गई। अब इसे फिर स्थगित कर दिया गया है। आयोग का तर्क ये है कि सीईटी का परिणाम जारी किया था, लेकिन यह परिणाम केवल अभ्यर्थी अपने रोल नंबर व कोड के हिसाब से चेक कर सकते थे। अभ्यर्थी किसी दूसरे का परिणाम नहीं देख सकते थे। चार गुना अभ्यर्थियों के बुलाने पर अडिंग आयोग ने अब स्क्रीनिंग परीक्षाओं से पहले सीईटी के विस्तृत परिणाम को सार्वजनिक करने का फैसला लिया है। आयोग की दलील है कि इसलिए यह ऐसा किया जा रहा है ताकि किसी गलत तरीके से अंक हासिल करने वाले का चयन ना हो और मामला अदालत तक ना जा सके। परिणाम को सार्वजनिक करके उस पर आपत्तियां भी मांगी जाएँगी ताकि अगर किसी ने गलती से आर्थिक सामाजिक के अंक लिए हैं वो उसे वापस कर सके। इस बारे में आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी का कहना है कि 15 जुलाई के बाद नए सिरे से परीक्षाओं का स्केड्यूल जारी किया जाएगा। आगामी एक या दो दिनों में सीईटी का डिटेल परिणाम जारी किया जाएगा ताकि पारदर्शिता बनी रहे। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक की भर्ती में सामाजिक आर्थिक आधार पर अंक मांग रहे 22,522 उम्मीदवारों की सूची एचएसएससी ने सार्वजनिक कर दी है। आयोग के संज्ञान में आया है कि कई अभ्यर्थियों ने अनजाने में या फिर गलत तरीके से सामाजिक आर्थिक आधार के अंकों का दावा किया है।